नमस्कार दोस्तों, मैं सुरेंद्र स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर अपने YouTube channel near the nature में। दोस्तों, आज मैं आपको फैमिली रेननकुलेसी के एक सदस्य से परिचय कराने वाला हूं। दोस्तों, ये पौधा फैमिली रेननकुलेसी का सदस्य है। इसके ये येलो कलर के फ्लावर लीव्स अगर आप देखेंगे तो ये लीव्स ये पामेटली कंपाउंड है, ये लीफ स्टॉक और ये अल्टरनेट है। एक यहाँ पे देखा हो आप, दूसरी यहाँ पे होगी, तीसरी अल्टरनेट में यहाँ पे लगी होगी। और ये आपको एक एनुअल हर्ब्स हैं, फैमिली रेननकुलेसी का सदस्य है और इसे सामान्यतः buttercup के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, ये पौधा बहुत ही अधिक पॉइजनस नेचर वाला है। सामान्यतः ये खेत में यहाँ पर उगा हुआ है और बिल्कुल देखने पे हर्बेशियस है, लेकिन इसका उपयोग पशुओं के लिए नहीं किया जा सकता क्योंकि ये इसका जो ये ग्रीन पार्ट दिख रहा है ये हाईली पॉइजनस है और ये उनके डाइजेस्टिव सिस्टम को डैमेज कर सकता है। तो दोस्तों, ये जो पौधा फैमिली रेननकुलेसी का है, इसको Ranunculus muricatus के नाम से जाना जाता है साइंटिफिकली, और सामान्यतया इसको buttercup या इसका ये जो फ्रूट है आप देख सकते हैं, ये स्पाइनी जैसा दिख रहा है फ्रूट इस तरह से। तो इसकी जो ये फ्रूट की अपीयरेंस है, इसके कारण इसको roughfruitedbuttercup भी कहा जाता है या स्पाइनी फ्रूट buttercup कहते हैं। यह मूल रूप से यूरोप का नेटिव पौधा है, लेकिन ये कॉस्मोपॉलिटन बन चुका है, वर्ल्ड वाइड डिस्ट्रीब्यूशन वाला है। फैमिली रेननकुलेसी के अंतर्गत लगभग 300 स्पीसीज ज्ञात हैं, उनमें से एक पौधा ये भी है। मैंने बताया कि ये पौधा हाईली टॉक्सिक नेचर का है। अगर इसे फ्रेश खा लिया जाए और पशुओं को खिला दिया जाए तो उनके डाइजेस्टिव सिस्टम में नुकसान कर सकता है और उनको कुत्तों को डैमेज, कुत्तों के डाइजेस्टिव सिस्टम को डैमेज करने के कई उदाहरण ज्ञात हैं। इस पौधे में अगर आप ब्लूमिंग देखें, फ्लावरिंग का सीज़न जो होता है वो अप्रैल, मार्च अप्रैल में होता है। येलो कलर के ये फ्लावर दिख रहे हैं, पामेटली कंपाउंड लोबेड इसकी लीव्स हैं, थिम्बल लाइक, और इसके जो फ्लावर्स हैं शाइनी हैं, कॉमनली येलो हैं।
इस पौधे के हाईली टॉक्सिक नेचर के कारण इसको पशुओं को नहीं खिलाया जाता, लेकिन इसको निकाल करके इसके जो सीड होते हैं वो फीवर में, रोमेटिक फीवर में और आर्थराइटिस और अस्थमा में इस्तेमाल किए जाते हैं। तो दोस्तों, आपके आसपास अगर ये पौधा हर्बेसियस एनुअल हर्ब्स मौजूद है तो इसको पशुओं को खिलाने से बचना चाहिए, क्योंकि यह पशुओं के डाइजेस्टिव सिस्टम को डैमेज कर सकता है।